नमस्कार, आप देख रहे हैं ABC INDIA, मैं Amit Bhobhia. दोस्तों, आज हम बात करेंगे Jackfruit की खेती के बारे में, यानी कि कटहल की खेती के बारे में। कटहल पिछले कुछ दिनों से चर्चा में है क्योंकि जेम्स जोसेफ ने, जो माइक्रोसॉफ्ट के अंदर एक डायरेक्टर के पद पे थे, उन्होंने अपनी नौकरी छोड़ी और Jackfruit 365 नाम की एक कंपनी बना ली। अब इतना बड़ा आदमी इतनी अच्छी नौकरी छोड़कर Jackfruit के अंदर यानी कटहल के अंदर अपना इंटरेस्ट शो कर रहा है, तो कटहल का चर्चा होना तो आम बात है। तो आज हम कटहल की खेती के बारे में सारी की सारी चीजें आराम से समझेंगे। सबसे पहली बात दोस्तों आप लोगों को बता दूं कि कटहल अगर आप अपने खेत में लगाना चाहते हैं तो आप लोग सबसे पहले इसकी वैरायटियों के बारे में जान लीजिए, क्योंकि इसकी वैरायटी का आपको पता होगा तो उसके हिसाब से आप इसके दूरी जो है प्लांट से प्लांट की वो निर्धारित कर पाएंगे। तो सबसे पहले आपको बता दूं कि जैसे पालूर एक, पालूर दो, PPI Jack, Sindoor, Swarna, Vietnam super early, ये बहुत ही गजब की वैरायटी है वियतनाम सुपर अर्ली। और इसी के साथ साथ चंपा, खाजा, गुलाबी, कई प्रकार की रुद्राक्षी, कई प्रकार की किस्में इसकी हैं। इसके अंदर जो चंपा, गुलाबी, रुद्राक्षी, ये जो देसी किस्में हैं, इनके अंदर अगर आप प्लांट लगाते हैं तो पौधे से पौधे की दूरी जो है वो 15 फीट और लाइन से लाइन की दूरी 20 फीट आपको रखनी होती है और इसमें 145 पौधे पर एकड़ के आपके लग जाते हैं। लेकिन अगर आप वियतनाम सुपर अर्ली लगाते हैं तो आपको यहां पर 12 गुना में 15 यानी लाइन से लाइन की दूरी 12 फीट और पौधे से पौधे की दूरी जो है 15 फीट रखनी होती है। यहां पर आप जो है 242 पौधे जो है पर एकड़ के लगा पाएंगे। इसी के साथ आपको बता दूं कि जो हाइब्रिड वेराइटियां हैं वो अगर आप उगाते हैं तो उसमें आपको फल जो है वो 4 साल के बाद मिलना शुरू हो जाता है, लेकिन अगर आप देसी वैरायटी उगाते हैं तो वो 6 से 7 साल के बाद आपको फल देना शुरू करती है। तो मैंने जो किस्म चुनी जो सबसे बेस्ट मुझे लगी वो है वियतनाम सुपर अर्ली। इस वैरायटी के अंदर क्या है, बाजार के अंदर जब पूर्ण रूप से पूरा पीक होता है इसका कटहल का, उससे वो 2 महीने पहले आ जाती है और ऐसे में आपको रेट बहुत अच्छे मिल जाते हैं। लगाने का तरीका सिंपल है, लाइन से लाइन की दूरी तो आपको मैंने बता दी। लगाने का सिंपल सा तरीका है, पहले आप खड्डा खोदिए। अब खड्डा खोदना कब है, लगाना कब है, जब भी बरसात का मौसम हो तब आप इसे लगा सकते हैं। अगर आपके यहाँ पे पानी की अच्छी मात्रा है, अच्छा खासा पानी की व्यवस्था है, तो आप इसे बरसात से पहले भी उगा सकते हैं। ध्यान रहे अप्रैल से लेकर अगस्त के बीच में कब मर्जी उगा लीजिए। ज़्यादातर लोग क्या करते हैं, अप्रैल के अंदर अब खड्डे खोद देंगे, खेत के अंदर खड्डे खोदेंगे तो नीचे की जो मिट्टी है उसे एक साइड रख देंगे, ऊपर की मिट्टी को एक साइड रख देंगे।
उसके बाद में उन खड्डों के अंदर ऊपर की जो मिट्टी है वो नीचे डाल देंगे और जो नीचे की मिट्टी खड्डे से निकली उसके साथ में कुछ बर्मी कंपोज और कुछ जो है आपका 500 ग्राम एमओपी, 250 ग्राम जो है एसएसपी, ये मिक्स करके और उसके अंदर डाल के उस गड्ढे को बंद करके रख देंगे। और उसके बाद में जैसे ही बरसात शुरू होती है, बरसात के बाद उसके अंदर जो है पौधा लगा देंगे। तो ऐसे आपको कटहल का जो पौधा है उसे लगाना होता है। कटहल के पौधे को आप या तो ड्रिप से इरिगेशन दीजिए या फिर इसके साइड में नालियां बना लीजिए और उन नालियों में पानी छोड़िए। कटहल को शुरुआती दौर में अच्छा खासा पानी चाहिए, लेकिन याद रहे कटहल को हमेशा साफ पानी चाहिए। कटहल के आसपास जड़ के पास पानी नहीं लगे। कटहल से लगभग, जैसे यहाँ पे पौधा है तो पौधे से लगभग एक डेढ़ फीट दूर पानी मिलना चाहिए, बिल्कुल पास में उसे पानी जो है नहीं मिलना चाहिए। इस बात का आपको ध्यान में रखना है। इसी के साथ साथ आपको बता दूं कि जब कटहल का पौधा चार साल का होगा तब तक वो आपको 25 किलो 20 किलो फल देगा। लेकिन क्योंकि तीन साल का पौधा, साढ़े तीन साल का पौधा फल देना शुरू कर देता है, पाँच साल तक लगभग 25 किलो फल देगा। और उसके बाद में जो उसके ऊपर फल लगेंगे वो क्विंटलों के हिसाब से लगेंगे। जितनी पौधे की हाइट होती जाएगी, जितना पौधा फैलता जाएगा, उतना ज़्यादा उसे जो है कटहल उसके ऊपर लगता रहेगा। अब यह आप पे डिपेंड करता है कि आप जो है छोटा कटहल बेचना चाहते हैं सब्जी के लिए, या जो पका कर बड़े मीठे कटहल हैं वो बेचना चाहते हैं जिनकी आइसक्रीम बनती है, तो वो आप पे डिपेंड करता है आपके मार्केट के हिसाब से। अब रही बात की कमाई कितनी हो जाती है, तो सिंपल सा मैं आपको बता देता हूं दोस्तों, सिंपल कैलकुलेशन इसका ये है, 80 किलो वजन अगर एक पौधे पे आपको मिल जाता है और 40 रुपए किलो कम से कम मरा रेट है, एकदम कम से कम रेट है 40 रुपए किलो कटहल का आज के वक्त में, तो बत्तीस सौ रुपए के कटहल एक पौधे से आपको मिल जाते हैं। और अब इस बत्तीस सौ रुपए को गुणा कर लीजिए आप 242 पौधों से, तो लगभग सात लाख चौहत्तर हजार चार सौ रुपये आपको आमदनी हो जाती है एक एकड़ से। और ये चालीस रुपये कम से कम जो रेट है, और 80 किलो तो कम से कम मैंने कटहल बताया है, क्योंकि कटहल बहुत ज़्यादा लगता है, जितना पौधा बढ़ता जाएगा उतना कटहल, कटहल भी उसके ऊपर बढ़ता जाएगा। तो ये जो कम से कम रेट आज के हिसाब से बताया मैंने, आज आप अगर पौधे लगाते हो तो पाँच साल बाद आपको वो पौधा कितनी कमाई देगा ये आप खुद सोच के देख लो। खैर दोस्तों, कटहल की खेती जो है इसका ज़्यादा इसलिए मार्केट में नाम चल रहा है क्योंकि बहुत से लोग वीगन होने लगे हैं। मैंने आपको कई बार बताया, एक होते हैं वेजिटेरियन, एक होते हैं नॉन वेजिटेरियन। एक लोग होते हैं जो वीगन होते हैं, जो दूध भी नहीं पीते क्योंकि वो जो है आपको जानवरों से मिलता है। तो वीगन लोग जो हैं वो जो मीट का स्वाद लेना चाहते हैं वो कटहल को खाकर लेते हैं। इसलिए आप लोग कटहल की खेती कर सकते हैं और कटहल के अंदर बहुत अच्छी कमाई है। खास बात यह है कि इसके अंदर बीमारियां नहीं लगती। फल दो महीने का भी बिकता है और छः महीने का फल भी बिकता है। लंबे टाइम तक आप इसके फल को हार्वेस्ट कर सकते हैं, स्टोर वगैरह करने की कोई आवश्यकता नहीं रहती और बहुत ही अच्छी डिमांड जो है इसकी है। आज के वक्त में भारत के अंदर बिहार, असम, वहां से चलिए और नीचे को होते हुए वापस महाराष्ट्र तक आ जाइए, आपको पूरे के पूरे एरिया में कटहल की खेती देखने को मिल जाएगी। खैर दोस्तों, देखते रहिए ABC INDIA.